दोस्तों आज हम इस video के अंदर बात करने वाले हैं Xbox Game Pass versus PS Plus की मेंबरशिप के बारे में कि इन दोनों में से कौन सी ज़्यादा अच्छी है। हम इस बारे में तो बहस करते रहते हैं कि भाई प्लेस्टेशन ज़्यादा अच्छा है या आपका एक्सबॉक्स ज़्यादा अच्छा है, लेकिन हमने ये कभी नहीं देखा है कि यार मेंबरशिप किसकी अच्छी है, गेम पास ज़्यादा अच्छा है या playstation plus की मेंबरशिप है वो ज़्यादा अच्छी है। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं इस video के अंदर डिटेल में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पी एस प्लस की मेंबरशिप के बारे में, फिर हम बात करेंगे xbox game pass के बारे में, देन हम बात करेंगे कि दोनों में से ज़्यादा अच्छा कौन सा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर हमें playstation plus की मेंबरशिप देखने को मिलती है जो तीन हिस्सों में डिवाइड है। पहला है असेंशियल, दूसरा है एक्स्ट्रा और तीसरा है डीलक्स। असेंशियल क्या है, जैसे आपको पहली वाली पी एस प्लस की मेंबरशिप मिला करती थी ना, जिसमें तो आपको दो गेम फ्री मिलते थे हर महीने, फिर ऑनलाइन गेमिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता था, क्लाउड स्टोरेज भी देखने को मिल जाया करता था, मतलब ये कुछ चीज़ें देखने को मिलती थी बस। इसके अलावा आपको कुछ और नहीं देखने को मिलता था। तो उसी का नाम इन्होंने बदल के कर दिया है असेंशियल। तो असेंशियल में आपको सिर्फ दो गेम मिलेंगे, ऊपर से फिर आपको ऑनलाइन गेमिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा और थोड़ा बहुत डिस्काउंट जो आपको पी एस प्लस की डील्स में देखने को मिलता है सिर्फ वही देखने को मिलेगा, बाकी इसके अंदर कुछ अच्छा नहीं है। और यहाँ पर हम pricing की बात करें तो भाई पाँच सौ रुपये महीना जाती है, अगर तीन महीने के लेंगे तो बारह सौ रुपये जाएंगे और पूरे साल के अगर आप देंगे तो थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिल जाएगा जो आपको ये तीन हज़ार रुपये साल का पड़ेगी। इसके बाद आपको पता है कि असेंशियल के बाद एक्स्ट्रा आता है, ये है मेन, मतलब जो सबसे अच्छा मुझे प्लान लगता है पी एस प्लस का। इसमें आपको क्या देखने को मिलता है, इसमें आपको हंड्रेड्स ऑफ गेम देखने को मिलते हैं, जो कि ये कैटलॉग डेली अपडेट होती रहती है, इसमें नए नए गेम्स ऐड होते रहते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो इसमें आपको कई सारे गेम्स देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर गेम कैटलॉग के साथ इसमें यूबीसॉफ्ट की भी काफ़ी सारे, मतलब असैसिन्स क्रीड जैसी सीरीज़, यूबीसॉफ्ट के जितने गेम्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, सारे नहीं लेकिन काफ़ी ज़्यादा यूबीसॉफ्ट के इसके अंदर गेम्स देखने को मिलते हैं। जो इसके एक महीने का है वो सेवन फिफ्टी का है, जो इसके तीन महीने वाला प्लान है वो टू थाउजेंड रुपीज़ का है और जिसका बारह महीने का सब्सक्रिप्शन है वो पाँच हज़ार रुपये तक का है। तो यहाँ पर आपको एसेंशियल से एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है ईयरली, लेकिन उसका क्या फ़ायदा है कि आपको गेम कैटलॉग बहुत अच्छी मिलती है, यूबीसॉफ्ट के भी गेम देखने को मिलते हैं और बाकी जो सारे फीचर्स थे एसेंशियल में वो सारे आपको इसके अंदर भी देखने को मिलते हैं। तो ये मुझे सबसे बेस्ट प्लान लगता है जो प्लेस्टेशन की तरफ से आता है और मैं एक्स्ट्रा ही लेना पसंद करूँगा किसी भी दिन, क्योंकि पी एस प्लस मेंबरशिप में ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। इसके बाद जो अगला प्लान आता है वो डीलक्स आता है, उसके अंदर आपको एसेंशियल और एक्स्ट्रा के सारे फीचर देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक और फीचर देखने को मिलता है जो कि है क्लासिक कैटलॉग। क्लासिक कैटलॉग क्या होती है कि आपको इसमें जो पुराने पुराने गेम के टाइटल हैं, जैसे आपके पी एस वन या पी एस टू के हैं, तो वो भी इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर आप पुराने गेम के शौकीन हैं तो शायद ये आपके लिए अच्छी हो सकती है, क्योंकि काफ़ी सारे पुराने गेम्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं जो कि आप पी एस फाइव के अंदर खेल सकते हैं। और इसी के साथ आपको गेम ट्रायल्स का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। ये गेम ट्रायल क्या है, इसमें आप जो भी नया गेम लॉन्च होता है उसको आप सिंपली आप डाउनलोड करके खेल सकते हैं कुछ टाइम तक, मतलब पूरा गेम नहीं खेल सकते, थोड़ा सा खेल सकते हैं, जिससे आपको ये पता चल जाता है कि भाई ये गेम खरीदने लायक है कि नहीं है। तो ये एक अच्छा डिसीजन हो सकता है जो कि नए नए गेम्स लेते हैं, परचेज करते हैं, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है ये गेम ट्रायल का ऑप्शन।
क्योंकि भाई उनको पता चल जाएगा कि यार ये गेम अच्छा है कि नहीं है, शुरुआती फेज़ में पता चल जाएगा, तो उससे वो ख़रीदने से बच सकते हैं। तो यहाँ पर इसके भी तीन प्लान्स हैं, एक महीने के, तीन महीने के, एक साल के। जो एक महीने का है वो एट फिफ्टी का है, मतलब सौ रुपये ज़्यादा है। जो तीन महीने का है वो तेईस सौ रुपये का है, two thousand three hundred rupees का। और जो आपका बारह महीने का है, मतलब एक साल का, वो आपका पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये का है लमसम लमसम। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक्स्ट्रा से सात सौ रुपये ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, और उससे क्या हो रहा है कि आपको क्लासिक कैटलॉग और गेम ट्रायल्स भी देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। लेकिन यहाँ पर हम एक्सबॉक्स की भी बात कर लेते हैं। तो एक्सबॉक्स में भी हमें यहाँ पे तीन कैटेगरी देखने को मिलती है, और ये काफ़ी ज़्यादा पुराना हो चुका है, मतलब प्ले स्टेशन तो अभी अभी आया है और शायद उन्होंने गेम पास को देखती है अपनी पी एस प्लस की मेंबरशिप इन्होंने ये लॉन्च करी थी। तो यहाँ पर आपको तीन देखने को मिलती है, कंसोल, पीसी और आपका अल्टीमेट। तो यहाँ पर हमें जैसे ही नाम से पता चल रहा है कि कंसोल वाला कंसोल के लिए, पीसी वाला पीसी के लिए, और अल्टीमेट जो है वो इनका बेस्ट प्लान है जो कि पीसी और कंसोल दोनों के लिए है, मैं आपको बता दूँ। तो यहाँ पर कंसोल आपको मिलता है साढ़े तीन सौ रुपये महीने में, पीसी आपको देखने को मिलता है साढ़े तीन सौ रुपये महीने में, और जो आपका अल्टीमेट है वो आपको पाँच सौ रुपये महीने में मिलता है। यहाँ पर मैं सारी स्पेक्स की बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि भाई इसके ऊपर टैक्स भी अलग से लगता है। जो अगर ये आप साढ़े तीन सौ वाला देख रहे हैं तो ये सिर्फ साढ़े तीन सौ का नहीं है, इसके ऊपर से टैक्स अलग से लगेगा, और पाँच सौ वाले में भी टैक्स अलग से लगेगा। तो ये टैक्स से पहले के प्राइसिंग है, इसके बाद टैक्स लगता है। पता नहीं माइक्रोसॉफ्ट का क्या है कि भाई वो प्राइस के बाद टैक्स अलग से लगाती है, ऐसा प्ले स्टेशन में नहीं है, जो कि एक अच्छी चीज़ लगती है कि जो दिख रहा है वही खरीद रहे हैं, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट में ऐसा नहीं है भाई। अगर उसमें साढ़े तीन सौ रुपये लिखे हुए हैं तो भाई टैक्स उसमें अलग से लगेगा, उसमें अलग से इंक्लूड होगा। लेकिन चलिए वो बात सारी अलग है। यहाँ पर अभी हम बात कर लेते हैं कि कंसोल में आपको क्या देखने को मिलता है। मतलब कंसोल में आपको इनकी पूरी गेम लाइब्रेरी देखने को मिलेगी, साढ़े तीन सौ रुपये के अंदर आपको पूरी इनकी गेम लाइब्रेरी देखने को मिल जाएगी। न्यू गेम जो आपके एक्सबॉक्स स्टूडियोज़ के हैं वो डे वन पे रिलीज़ होंगे, मतलब डे वन पे इस पर ऐड होंगे, जो कि इसके अंदर मुझे सबसे बेहतरीन बात यही लगती है कि भाई डे वन पे जो इनके एक्सबॉक्स स्टूडियो का गेम है वो डे वन रिलीज़ होगा इसके अंदर। और इसमें न्यू गेम्स तो ऐड होते रहते हैं, और यहाँ पर आपको मेंबरशिप डील्स और डिस्काउंट्स भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। और ये प्लान सिर्फ कंसोल में चलेगा, पीसी के अंदर ये प्लान नहीं चलेगा। पीसी का जो साढ़े तीन सौ वाला है उसमें आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी, इनकी गेम की कैटलॉग जो इतनी बड़ी है वो पूरी आपको देखने को मिलेगी, डे वन रिलीज जो इनके स्टूडियोज़ के हैं वो भी देखने को मिलेंगे, मेंबरशिप की डील डिस्काउंट जो ये सारी चीज़ें होती हैं वो सब देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा जो मिल रहा है साढ़े तीन सौ में पीसी के अंदर वो है ई ए प्ले की मेंबरशिप। ई ए प्ले की मेंबरशिप मतलब ई ए के जितने सारे गेम्स हैं वो भी आपको इसके अंदर इंक्लूड देखने को मिलेंगे, जैसे फीफा हो गया आपका, अ वे आउट हो गया, और भी जितने भी सारे टाइटन फॉल वगैरह या नीड फॉर स्पीड वाली सीरीज़ हो गई, वो सारी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। ई ए की अलग से भी खरीद सकते हैं आप एक्सबॉक्स के अंदर, लेकिन अगर आप पीसी वाला साढ़े तीन सौ वाला लेंगे तो उसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। लेकिन ये कंसोल वालों के साथ ना इंसाफ ये ना कि भाई उसके अंदर आपको ये प्ले की मेंबरशिप देखने को नहीं मिलती, जो कि मुझे भी बहुत बुरी चीज़ लगती है। इसके बाद आते हैं अल्टीमेट। अल्टीमेट की बात करें तो अल्टीमेट में आपको ये आप कंसोल पीसी दोनों में खेल सकते हैं, सारी जो गेम कैटलॉग है वो भी मिलेगी, डे वन रिलीज जो एक्सबॉक्स स्टूडियोज़ वाले गेम्स होंगे वो भी देखने को मिलेंगे, सब चीज़ें मिलेंगी, ये प्ले की मेंबरशिप भी मिलेगी और साथ ही साथ एक्सबॉक्स लाइव गोल्ड भी देखने को मिलेगी। तो ये पूरा एक पैकेज आपको अल्टीमेट में मिलेगा जो सिर्फ पाँच सौ रुपये में देखने को मिल जाएगा प्लस टैक्सेस, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ अगर आपके पास कंसोल है तो कंसोल वाला आपके लिए कोई ज़्यादा इतना मायने नहीं रखता, आपको अल्टीमेट ही खरीदना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पर आपको ये के सारे गेम्स देखने को मिल जाएंगे। तो कंसोल वालों के लिए मुझे ऐसा लगता है कि अल्टीमेट ज़्यादा अच्छा है और पीसी वालों के लिए पीसी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उसके अंदर आप डेढ़ सौ रुपये बचा पा रहे हो महीने के। तो ये कुछ सारी चीज़ें हैं। अब बात कर लेते हैं कि यार ये तो pricing हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन ज़्यादा अच्छा कौन सा है। तो मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो ये आपके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि आप प्लेस्टेशन वाले गेम्स खेलते हो या फिर एक्सबॉक्स के गेम्स खेलते हो, क्योंकि प्लेस्टेशन में आपको अनचार्टेड जैसी सीरीज़ देखने को मिलती है, लास्ट ऑफ अस भी गेम देखने को मिलते हैं, और भी बहुत सारे गेम्स हैं जो उनके खुद के हैं, जैसे स्पाइडरमैन हो गए, होराइजन हो गए। तो ये काफ़ी सारे गेम्स हैं जो कि उनकी पी एस प्लस की मेंबरशिप में हैं, तो वो आप खेल सकते हो, लेकिन वो गेम आपको एक्सबॉक्स के अंदर कभी देखने को नहीं मिलने वाले। लेकिन एक्सबॉक्स की भी कैटलॉग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा गेम्स देखने को मिलते हैं, एक्सबॉक्स स्टूडियोज़ के सारे गेम्स देखने को मिलते हैं। और पता नहीं एक्टिविजन ब्लिजार्ड वाली डील का क्या हुआ अभी तक पता नहीं, जब से उसने सोनी ने उसमें अड़चन लगाई थी, मैं इतनी फॉलो नहीं कर रहा हूँ उस न्यूज़ को, तो अगर किसी को पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं कि उस डील का क्या हुआ। लेकिन अगर वो डील पूरी हो जाए तो उसके भी जो डे वन के गेम है एक्टिविजन ब्लिजार्ड वाले, जो कॉल ऑफ ड्यूटी सीरीज़ आती है आपकी सारी, तो वो सारी कैटलॉग आपकी उठकर आ जाएगी xbox game pass में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, मतलब कैटलॉग आपको देखनी पड़ेगी कि भाई मुझे कौन से गेम्स खेलने हैं। आपको एक्सबॉक्स वाले गेम्स खेलने हैं तो आप एक्सबॉक्स का एक्सबॉक्स लेके उसकी मेंबरशिप ले सकते हैं, और और अगर आपको प्लेस्टेशन वाले गेम्स खेलने हैं तो आप प्लेस्टेशन लेके उसकी मेंबरशिप के भी लाभ उठा सकते हैं। तो आपको जो लेना है आप वो ले सकते हो। लेकिन अभी मेन चीज़ जो आती है, जो मेन है कि ना, जो गेम पास को बहुत सस्ता बना देता है, आप सोचोगे कि यार पाँच सौ रुपये महीना अल्टीमेट का बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको एक बताऊं कि अभी भी आप अमेज़न पे जाओगे ना, जैसे मैं अभी भी देख पा रहा हूं जो एक्सबॉक्स का गेम पास अल्टीमेट है एक ईयर का, प्लस ई ए प्ले भी जिसमें आता है, वो तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये का मिल रहा है अमेज़ोन के ऊपर। तो वहाँ से आप जाके ख़रीद सकते हैं और ये बहुत कमाल की चीज़ है। आपको एक साल, दो साल और मैक्सिमम तीन साल तक का मिल जाएगा और काफ़ी सस्ते में देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर आप पाँच सौ रुपये के हिसाब से आप मल्टीप्लाई करोगे तो साल का छः हज़ार रुपये होता है, फिर छः हज़ार रुपये पे टैक्स लगा दो, तो अगर आप महीने वाइज एक्सबॉक्स से खुद ख़रीदेंगे तो बहुत महंगा है। मुझे नहीं पता ये कैसे हो रहा है, लेकिन अभी भी अमेज़ोन पर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये में आपको सालाना की xbox game pass देखने को मिल जाएगा, वो भी अल्टीमेट, जिसमें एक्सबॉक्स लाइव गोल्ड और ई ए प्ले दोनों आते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा सही पड़ेगा, मतलब अराउंड ढाई सौ रुपये महीना हो गया लमसम लमसम, जो कि काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है। लेकिन ऐसा प्ले स्टेशन के साथ देखने को नहीं मिलता है। तो अगर हम ये चीज़ मान के चलें तो एक्सबॉक्स का गेम पास काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ता है। मतलब एक तो एक्सबॉक्स का कंसोल भी सस्ता है, एक्सबॉक्स सीरीज़ एस, और उसके बाद गेम पास भी ज़्यादा सस्ता मिल रहा है अगर हम अमेज़न से ले लेते हैं। अमेज़न का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर किसी को जाके वो खरीदना है सस्ते में गेम पास जाके खरीद सकता है। लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको प्ले स्टेशन की मेंबरशिप कभी सस्ती नहीं मिलती है। डेज ऑफ प्लेस की जब भी सेल आती है तो जो आपकी पी एस प्लस की मेंबरशिप होती है उसमें दो दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलता है एनुअली मेंबरशिप पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। अभी पिछले डेज ऑफ प्लेस में देखा था जो आपकी एक्स्ट्रा वाली पी एस प्लस की मेंबरशिप थी उसकी वो मिल रही थी सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार रुपये में। वैसे पाँच हज़ार रुपये की मिलती है, लेकिन उसमें मिल रही थी तीन हज़ार रुपये की, जो कि बहुत कमाल की pricing थी। तो अगर आपको वो सेल में मिल जाती है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी डील है। तो यहाँ पर कौन सी लेना चाहिए, मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि इन लॉन्ग रन में एक्सबॉक्स ज़्यादा सस्ता कंसोल बैठता है, क्योंकि एक तो कंसोल उसका सस्ता, अगर आप एक्सबॉक्स सीरीज़ एस भी लेंगे तो वो भी काफ़ी ज़्यादा सस्ता है। और मैं ये देख रहा हूँ कि प्री ओन्ड और ओपन बॉक्स तो बीस बीस अट्ठारह अठारह हज़ार रुपये के एक्सबॉक्स सीरीज़ एस मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी प्राइसिंग है। अगर आप गेम लूट से ख़रीदते हैं या एक आध वेबसाइट और हैं, मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर मुझे मिलती हैं तो, तो वो बहुत सस्ते दे रही हैं। तो ऊपर से गेम पास भी आपको अगर आप अमेज़ोन से ख़रीदते हैं तो बहुत सस्ता देखने को मिल जाता है। तो इन लॉन्ग रन में आपका एक्सबॉक्स काफ़ी ज़्यादा सस्ता पड़ता है। और एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स देखा जाए और P S five digital edition देखा जाए तो वो भी उससे सस्ता है। और ऊपर से फिर गेम पास मैंने आपको बता दिया। तो लॉन्ग रन में तो एक्सबॉक्स थोड़ा सस्ता पड़ रहा है, लेकिन अगर आप पी एस प्लस एक्सक्लूसिव थोड़ा पसंद करते हैं, आप उसको नहीं छोड़ सकते, तो आपके लिए प्ले स्टेशन और उसकी मेंबरशिप है। लेकिन अगर आपको लॉन्ग रन में सस्ता चाहिए कि आप एक कैजुअल गेमिंग करते हैं, आपको फीफा वगैरह डब्ल्यू डब्ल्यू ई वगैरह ये गेम खेलना है, तो फिर आपके लिए शायद एक्सबॉक्स ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो एक सस्ता कंसोल भी है। और फिर ऊपर से आपका जो गेम पास है वो भी आपको आराम से कभी भी अमेज़ोन में तीन हज़ार रुपये सालाना या फिर आठ हज़ार रुपये आपका दो साल का, या दस हज़ार रुपये शायद है, दस हज़ार या ग्यारह हज़ार तीन साल का, तो काफ़ी ज़्यादा सस्ती मेंबरशिप पड़ जाती है। अगर जितने साल का भी आप ज़्यादा लें तो आपको सस्ती पड़ती रहती है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं इन दोनों में से कोई भी पिक करूँगा तो ऑफकोर्स जो मेरी गेम की चॉइसेस हैं सब कुछ मिला के आज के टाइम में तो मैं xbox game pass को ज़्यादा अपनी प्रेफरेंस दूंगा, क्योंकि लेकिन हाँ, अगर पी एस प्लस की आप एक्सक्लूसिव लेना पसंद करते हैं, ऊपर से आपको ये डेज़ ऑफ प्लेस की सेल में मिल जाती है, अभी शायद आने वाली है जून के अंदर डेज़ ऑफ प्लेस, तो उसके अंदर भी काफ़ी कमाल की डील है। अगर किसी के पास प्ले स्टेशन है, ऐसा नहीं है कि यार ये मेंबरशिप बेकार है, ये भी बहुत कमाल की है। गेम कैटलॉग के मामले में तो ये एक्सबॉक्स को पीछे छोड़ देती है आज के टाइम में। तो आने वाले टाइम में देखते हैं कि एक्टिविजन ब्लिजार्ड की डील कहाँ पर जाती है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई भी सवाल हो नीचे कमेंट बॉक्स में तो पूछ सकते हैं। और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी मददगार वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको अगली video में, तब तक के लिए spread peace, love and happiness.